दोस्तों, कहीं ना कहीं आपके मन में ये सवाल होगा कि किसी एक व्यक्ति के मरने के बाद उसके अकाउंट के साथ क्या होता है। फॉर एग्जांपल, अगर उसी अकाउंट से हम पैसे विड्रॉल करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे, या फिर हमें पता ही नहीं है उस व्यक्ति का अकाउंट कौन सा है, कौन से बैंक में उसने अकाउंट ओपन करा है, तो फिर क्या होगा, या फिर उसने अपना नॉमिनी या फिर उत्तराधिकारी आप जिसको बोल रहे हो वो फिलअप वगैरह कुछ भी नहीं किया था, तो फिर क्या होगा। तो पूरी डिटेल में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और बाकी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि इस तरीके से बैंकिंग के रिलेटेड जो भी सवाल हो या फिर अपडेट्स हो आप लोगों को मिलता रहे। तो पहला जो सवाल है, अगर वो व्यक्ति के मरने के बाद आप पैसे कैसे विड्रॉल करोगे, तो ये एक लंबा प्रोसेस है, लेकिन आप विड्रॉल कर सकते हो अगर व्यक्ति ने सही से अपना नॉमिनी, जिसको आप उत्तराधिकारी बोलते हो, वो पूरा डिटेल सही से डाला हो। तो आपको बैंक जाना है, बैंक में जाने के बाद ये डेथ का पूरा सर्टिफिकेट लेना है और आप उत्तराधिकारी हो इसको प्रूव करना है। तो ये चीज़ें प्रूव करने के बाद आप अपना जो पैसा है वो उसको विड्रॉल कर सकते हो, या फिर आगे आपको क्लोज करना होगा तो आप क्लोज भी कर सकते हो। अगर नॉमिनी सही नहीं है, आपने उत्तराधिकारी उसने सही नहीं डाला है, तो आप ये चीज़ें बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो। और एक चीज़ है कि आप इसको क्लोज़ क्यों नहीं करना चाहिए। फॉर एग्जांपल, व्यक्ति ने म्यूचुअल फंड्स या फिर किसी भी प्रकार के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करा होगा तो डिविडेंड्स हर महीने आते रहते हैं, तो इन चीज़ों के इन केस में आपको क्लोज़ नहीं करना चाहिए। तो अब दूसरी बात ये आती है कि अभी आपको पता था कि इस अकाउंट में पैसा है, हमें विड्रॉल करना चाहिए, अभी आपको पता ही नहीं है कौन सा बैंक है, उस केस में क्या होता है। अगर आपको पता ही नहीं है तो दो साल के अंदर अंदर कोई भी उस अकाउंट में ट्रांजैक्शन नहीं होता है, तो ये ट्रांजैक्शन ना होने की वजह से बैंक इस अकाउंट को फ्रीज कर देता है, यानी कि इनएक्टिव कर देता है। तो बैंक जैसे इनएक्टिव कर देगा तो कोई भी फ़ायदा नहीं होता है, वो अकाउंट का सेम ही सेम पड़ा रहता है। तो ये चीज़ें होता है। तो उसके बाद बैंक वाले आपको कॉल करेंगे, अगर आपका नाम नॉमिनी पे होगा या फिर जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर कॉल आएगा। कॉल आने के बाद आपको बताना है पूरी चीज़ें। तो अगर आप अकाउंट को कंटिन्यू करना चाहते हो तो कंटिन्यू कर सकते हो। अगर बैंक वालों ने आपको कॉल किया, आपने रिसीव नहीं किया, तो उस केस में क्या होता है कि आपका जो भी ब्याज रहता है, जिसको आप इंटरेस्ट बोलते हो, इंटरेस्ट या फिर जितने भी फंड्स हैं ये सारे चैरिटी में चले जाते हैं। तो ये चीज़ें तो रह गया। अभी के टाइम पे अगर आपके उस व्यक्ति का अकाउंट माइनस में है तो क्या करना चाहिए। देखो, माइनस में है तो आप उसको अमाउंट दे के तो भर सकते हो जितने भी प्राइवेट सेक्टर के बैंक्स हैं, नहीं तो जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया कि दो साल के अंदर अकाउंट को इनएक्टिव कर दिया जाता है अगर कोई भी एक रुपये का ट्रांजेक्शन नहीं होता है तो। तो ये चीज़ें आप फॉलो कर सकते हो। तो मेन चीज़ है कि अगर आप एक अकाउंट ओपन किए हो बैंक में तो आपको ये चीज़ें तो ज़रूर से फॉलो करना है कि आपको हर एक अकाउंट पे नॉमिनी सही तरीके से डालना है। जितने भी शेयर्स आप परचेस कर रहे हो, जितने भी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, हर एक चीज़ में नॉमिनी का नाम आता है, तो नॉमिनी आपको सही से देना है।
अगर ये चीज़ें नहीं करते हो, आपने नॉमिनी सही नहीं डाला है, तो ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा मुश्किल पैदा कर देता है और इस केस में आप जो भी फंड्स है व्यक्ति के मरने के बाद आप विड्रॉल भी नहीं कर सकते हो। तो इन चीज़ों को अगर फॉलो करते हो तो आप मतलब मरने के बाद भी आपका जो अकाउंट है वो कोई भी यूज़ कर सकता है, ठीक है। तो आई होप कि ये जो सवाल था आप सभी का ये मैं सॉल्व कर चुका हूँ। अगर कोई भी इशू रहता है तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।